Good evening. सभी आंगनवाड़ी बहनों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी के लिए कई महत्वपूर्ण खबरें लेकर मैं इस वीडियो में आया हूं। सबसे महत्वपूर्ण ये है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्त्रियों और सहायिकाओं के लिए मोदी सरकार ने 213 करोड़ रुपए का बजट जारी किया है और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसको मंजूरी भी दे दी है। इसके अलावा राज्य के सभी आंगनवाड़ी केंद्रों को, देश के सभी आंगनवाड़ी केंद्रों को प्री प्राइमरी स्कूल के रूप में बदला जाएगा। तीसरी सबसे महत्वपूर्ण खबर यह है कि आपकी सभी मांगों को लेकर राष्ट्रपति महामहिम राष्ट्रपति जी को एक पत्र लिखा गया है और महामहिम राष्ट्रपति जी आपकी सभी मांगों पर विचार करेंगे। और इससे भी बड़ी महत्वपूर्ण खबर यह है कि राज्यसभा में आपके मानदेय को आंगनवाड़ी और आशा कार्यकर्तियों के मानदेय को बढ़ाए जाने के लिए राज्यसभा में प्रश्नोत्तर काल में प्रश्न उठाया गया है। तो आइए जान लेते हैं इन सभी खबरों के बारे में विस्तार से। पहली महत्वपूर्ण खबर है केंद्र सरकार की ओर से आंगनवाड़ी कार्यकर्त्रियों और सहायिकाओं के लिए मोदी सरकार ने 213 करोड़ रुपए का बजट जारी किया है। ये 213 करोड़ आंगनवाड़ी कार्यकर्तियों और सहायिकाओं के ड्रेस के लिए 213 करोड़ का बजट जारी किया है। आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और सहायिका को 2 अतिरिक्त साड़ियों के खर्च अब केंद्र सरकार वहन करेगी। राज्य सरकारों को इसका भार वहन नहीं करना होगा। केंद्रीय सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय की ओर से 27 राज्यों को इस आशय का पत्र जारी कर दिया गया है और इसके लिए 213 करोड़ रुपए का बजट भी जारी कर दिया गया है। दूसरी महत्वपूर्ण खबर यह है कि बहुआयामी शिक्षा तकनीकी एवं अनुसंधान समिति की ओर से महामहिम राष्ट्रपति जी को एक पत्र लिखा गया है। उस पत्र में ये अनुरोध किया गया है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों से, सहायिकाओं से सरकारी कर्मचारी की तरह से कार्य लिया जाता है, लेकिन उन्हें सरकारी कर्मचारी को दे कोई भी सुविधा नहीं प्रदान की जाती है। दूसरी बात इस पत्र में आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों के मानदेय को बढ़ाए जाने के भी संबंध में है और महामहिम जी से अनुरोध किया गया है कि वो इस पर विचार किया करें कि मानदेय को बढ़ाया जाए। तीसरी महत्वपूर्ण बात जो है वो ये है कि इसमें यह भी अनुरोध किया गया है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और सहायिकाओं को सरकारी कर्मचारी को मिलने वाले समस्त लाभों को दिया जाए। चलिए, ये थी लेटेस्ट अपडेट।
तीसरी जो महत्वपूर्ण खबर है वो ये है आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों और आशा कर्मियों के मानदेय से संबंधित है। राज्यसभा में बुधवार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और आशा कार्यकर्ताओं के मानदेय का मुद्दा उठाया गया। बीजू जनता दल के सांसद ने सदन को संबोधित करते हुए आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय 15,000 रुपये और आशा कार्यकर्ताओं का मानदेय 10,000 रुपये किए जाने की मांग की। बीजू जनता दल के सांसद सुभाष चंद्र जी ने कहा कि कोरोना काल के दौरान आंगनवाड़ी और आशा कर्मियों ने अपनी जान की परवाह किए बिना लगातार काम किया है। ये विडंबना ही है कि संकट के समय में भी अथक परिश्रम करने वाली आंगनवाड़ी कर्मियों को मात्र 4500 रुपये और आशा कर्मियों को केवल 2500 रुपये का मानदेय मिलता है, जो कि महंगाई और उनकी सेवाओं को देखते हुए बहुत ही कम है। इसलिए उन्होंने मांग की कि आंगनवाड़ी कार्यकर्तियों का मानदेय 15,000 और आशा कर्मियों का मानदेय 10,000 रुपये कम से कम किया जाए। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। निश्चित रूप से सफलता आपको मिलेगी, मानदेय आपका बढ़ेगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने सभी साथियों को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी मिल जाए। Okay, thank you.